Mubarak. तो कैसी है ये मूवी murder mubarak? क्या ये मूवी आपका टाइम इन्वेस्ट करने वर्थ है या नहीं है? क्या ये एक्चुअल में एक मिस्ट्री है या एक बिल्कुल ही फ्लैट मूवी है? तो यही सारी बातों का जवाब मैं दूंगा आपको इस वीडियो में आगे चलकर। तो वीडियो शुरू करने से पहले वीडियो को लाइक कर लो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि ऐसी अच्छी अच्छी वीडियोस मैं आपके लिए बनाता रहता हूँ। बात करते हैं मूवी murder mubarak की, जिसको कि इस फ्राइडे नेटफ्लिक्स के ऊपर रिलीज किया गया है। इसमें लीड रोल में नजर आ रही हैं sara ali khan और पंकज त्रिपाठी। बाकी जितने भी कैरेक्टर्स आपने इस मूवी के अंदर देखे हैं वो सब के सब सपोर्टिंग रोल के अंदर नजर आएंगे आपको मूवी में। मूवी स्टार्ट जब होती है एक बहुत ही ज़बरदस्त हॉलीवुड वाली वाइब मिलेगी आपको मूवी की स्टार्टिंग में। इनिशियली कहानी है एक क्लब की, एक super duper super richy club की, south Delhi kind of club की, जहां शहर के सारे टॉप रिची रिच आते हैं और अपना टाइम स्पेंड करते हैं। और एक ऐसा अलग कल्चर जो शायद हमने आज तक कभी नहीं देखा, जैसे शायद सुपर रिच लोग रहते हैं, तो उस कल्चर को रिप्रेजेंट करती है मूवी। और इसी कल्चर के अंदर उस क्लब के एक एम्प्लॉय का हो जाता है मर्डर, जो कि है उनका जिम ट्रेनर। कैसे उस जिम ट्रेनर के साथ सभी रिच रिच के जो है लिंक जुड़े हुए हैं और उन्हीं में से किसी एक ने क्यों और कैसे किया है उसका मर्डर, तो पूरी कहानी इसके इर्द गिर्द घूमती है। पहले एक डेढ़ एक सवा घंटे के अंदर आपको लगेगा कि बहुत ज़्यादा हॉलीवुड वाइब है और सिर्फ जो बॉलीवुड का एक तड़का इसमें दे रहे हैं वो पंकज त्रिपाठी दे रहे हैं, पर धीरे धीरे मूवी उस बॉलीवुड वाइब से ड्रिफ्ट करती चली गई और बिल्कुल ही पंकज त्रिपाठी के आसपास घूमने लग गई और देन वापस आ गई अपने देसी बॉलीवुड के ऊपर। जो एक मूवी का ट्रेलर देख के हमें लग रहा था कि शायद एक हॉलीवुड इंस्पायर्ड बहुत ही ज़्यादा दिमाग घुमाने वाला इंटरेस्टिंग ट्विस्ट वाली मूवी होगी, वैसा कुछ नहीं है। थोड़ा सा जो स्क्रीन प्ले है वो स्लो है, मूवी काफ़ी ज़्यादा बीच में बोरिंग हो जाती है, स्लो हो जाती है और आपको होता है कि यार चलो आगे चलो। कहीं ना कहीं आप प्रिडिक्ट भी कर लोगे अगर आप फ़ैन हो थ्रिलर के, suspense के, तो आप जो मर्डरर है उसको आप प्रिडिक्ट भी कर लोगे। मूवी काफ़ी ज़्यादा कोशिश करती है कि आपका जो फोकस है वो मर्डरर से हटा के अदर कैरेक्टर्स के ऊपर डाले, बट इवेंचुअली अगर आप इस जॉनर को फॉलो करते हो तो आप मर्डरर इजीली गैस कर लोगे, जो कि इस मूवी का एक लैकिंग पॉइंट है। अच्छी चीज़ जो है वो मूवी के अंदर वो है पंकज त्रिपाठी की एक्टिंग। अकेले खुद के दम पे वो मूवी को चला रहे हैं और मैक्सिमम स्क्रीन टाइम भी उन्हीं को दिया गया है। उनके बाद अगर कोई दूसरे नंबर पे आता है तो वो sara ali khan है, देन karisma kapoor है, जो कि काफ़ी लंबे समय के बाद जो है आ, पर्दे पे अपनी वापसी कर रही हैं। तो karisma kapoor के एक्टिंग स्किल्स अभी भी उसी लेवल पे हैं, उनके एक्टिंग को कुछ नहीं हुआ है। तो अगर वो प्रॉपर वापसी भी कर लेंगे तो शायद काफ़ी अच्छी लगेंगी। sara ali khan ने काफ़ी डिसेंट एक्टिंग की है। जनरली मुझे लगता है कि वो बहुत ज़्यादा ओवर एक्टिंग करती हैं, बट इस मूवी के अंदर ऐसा नहीं है, उन्होंने काफ़ी अच्छी एक्टिंग की है। और पंकज त्रिपाठी तो यार कितने बेहतरीन एक्टर हैं, इसके बारे में मैं क्या ही बोलूं। बाकी सभी करेक्टर्स ने भी अपने छोटे छोटे रोल काफ़ी बढ़िया निभाए हैं। एक चीज़ की जो मुझे कमी लगी कि जो एक हॉलीवुड वाइब पहले एक घंटे के अंदर दिखाई है, अगर उसको साथ में रखते और फिर मूवी चलाते तो शायद मूवी और बेहतर होती। जितना मैं इस मूवी से उम्मीद कर रहा था, जितनी प्रॉमिसिंग इसका ट्रेलर लग रहा था, उतनी प्रॉमिसिंग ये मूवी है नहीं। तो I would suggest आप इस पर टाइम वेस्ट ना भी करें तो चलेगा, बट हाँ, अगर आप इनमें से किसी भी एक्टर के फ़ैन हो तो वन टाइम वॉच ये मूवी है। अगर स्टार्स की बात आएगी तो 2.5 आउट ऑफ 5 स्टार्स दूंगा मैं, just because of that Hollywood vibe. Pankaj Tripathi and Sara Ali Khan, इन सब ने जो है मूवी को बचाया है। डायरेक्शन काफ़ी लैगी है, डायरेक्शन के ऊपर अगर और अच्छे से काम किया होता, अगर स्क्रीन प्ले को थोड़ा सा और खींच के रखते, मूवी की पेस थोड़ी सी फास्ट रखते, डिम्पल कपाड़िया का करैक्टर थोड़ा और इन्वेस्ट किया होता, मतलब कई सारे करैक्टर्स वेस्ट हो गए। वही बात है कि बहुत बड़ी स्टार कास्ट थी पर डायरेक्टर उसे प्रॉपरली यूज़ कर नहीं पाया। ऐसी मूवीज़ हमने हॉलीवुड में भी देखी है जब मल्टी स्टार कास्ट होती है और कितने बढ़िया तरीके से उस suspense के अंदर जो है आ, बाकी सारे करेक्टर्स को यूज़ किया जाता है। इसका एक बढ़िया एग्जांपल नाइव्स आउट है। नाइव्स आउट के अंदर बहुत सारे करेक्टर थे और एक murder mystery थी और क्या बेहतरीन मूवी थी वो। तो उस लेवल की तो ये नहीं है। इवन कि आजकल जो बॉलीवुड के अंदर ओटीटी के ऊपर खास करके जो suspense थ्रिलर सीरीज बन रही है उसमें भी कहीं स्टैंड करती नहीं है। जस्ट एक वन टाइम वॉच है अगर आप देखना चाहते हो तो, अदरवाइज I would suggest आप इसको स्किप कर सकते हो। ओवरऑल मैंने आपको बता दिया मुझे मूवी कैसी लगी। आप बताओ कमेंट में अगर आपने देख लिया तो आपको कैसी लगी, और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलना।